अलमान खान अगर क्लास लगाएंगे इस वीकेंड के वार पे मनारा चोपडा की तो भी कोई डर नहीं है मनारा को ये बात मनारा ने खुद अंकीता को बोली है मनारा एक्चुली में एपिसोड जो देखा है उसमें जो है मनारा ने बहुत ही गलत बिहेव किया और रिंको जी के उपर भी काफी गलत बिहेव किया जबकि रिंको जी बोले कि मैं जाओं जस्ट कुछ ऐसा है वो बोला तो मनारा का गुस्सा जो है पूरा का पूरा रिंको जो है उपर उंतर गया जो कि नहीं होना चाहिए था उस वक्त वह हुट है डेफिनेटली पर आप ज मनारा एक अलग वे में जो है जा चुकी है एक अलग फेस में जा चुकी है मनारा जो है काफे सरी चीज़े कर रही है और बहुत सरे जवाब भी दे रही है कोई भी जो भी मनारा के मूँ लग रहा है मनारा जो है उसकी बोलती बंद करवा दे रही है जो भी चीज़े है तो मना को इतना फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि ना मैं अब बोलने लगी हूँ मैं जब से मैं बोलने लगी हुँ मेरी अंदर का जो बोज है वो कम होनी लगा है इसे चीजसे जो है लोग तुम से सो समझ के बात करते हैं और ज़ाधा नहीं बोलते और मेरे दिल में जो मैं चीजे डा अब मैं जब बोल देती हूं तो बोज कम हो जाता है अगर डांट भी पड़ी ना तो भी मैं सहलूगी पर यह चीज अच्छी है यह चीज बहुत अच्छी है आपको अपने दिल में दबाके नहीं रखनी चाहिए चीज यह ओंधा मुँपे बोल देनी चाहिए पर आपको बैलंस करना आना चाहिए आप बोलो पर बैलंस में बोलो कभी कबार कुछ ऐसी चीजे होती है situation जहां पर रिष्टे तूटने का डर होता है पर आपको वहाँ पर सच बोलना पड़ता है उस जगह पर अगर आप rude way में बात करोगे तो रिष्टा तूट जाएगा अगर आप वही बात को अगर अच्छे way में उस situation में आप सामने रखोगे तो रिष्टा और मजबूत हो जाएगा और आपके प्रती सामने वाले का प्यार भी जागेगा जैसे कि मुनावर के situation में वहाँ पर aggressive काफे ज़दा दिखाई दी मनारा अगर वहाँ पर प्यार से और पुलाइटली बात करती तो मेभी श्वयदिन का रिष्टा जो है काफी अच्छा बॉंड बन सकता था जो कि मुनारा फैंस को देखने के लिए आगे मिलता अच्छा वाला इसी के साथ मैं लेती हूँ जासत नमस्कार